नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का कोई भी paid ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है स्टडी फॉर एग्जाम्स में। दोस्तों, यह upsssc van daroga के सीरीज का यह छठा वीडियो है। इससे पहले पांच वीडियो आ चुकी है और उसका जो लिंक है इसी वीडियो कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है। जो लोग वीडियो ना देखे हों वो लोग वीडियो जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPSC RO, BO, UPPSC prelim सहित हमारे कई paid ग्रुप चल रहे हैं। अगर आप इन paid ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखते हैं आज का पहला प्रश्न। उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? गंगा के मैदान, पश्चिमी घाट, छोटा नागपुर पठार या पूर्वी घाट? भारत में जो है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं पश्चिमी घाट में। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। और इसी क्षेत्र में आपका तमिलनाडु है, कर्नाटक है, केरल, ये सभी जो है यहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। और जो सदाबहार वन होते हैं वह वर्ष भर हरे भरे रहते हैं और पेड़ों के जो पत्ते होते हैं, फूल व फल लगने के जो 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 समय होता है वह कोई निश्चित नहीं होता है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में, और यह आपके पश्चिमी घाट में पाए जाते हैं। इसका जो ऑप्शन बी है वह सही है। निम्नलिखित में से कौन सा मानव वन्य जीव संघर्ष का कारण है? कृषि विस्तार, शहरीकरण, बढ़ती मानव जनसंख्या या उपरोक्त सभी? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। मानव वन्यजीव संघर्ष का जो कारण है उनमें आपका कृषि विस्तार भी है, शहरीकरण भी है और बढ़ती मानव जनसंख्या भी है। ये सभी जो कारण है यह मानव वन्यजीव संघर्ष के कारण है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। आए थे अगला प्रश्न लोग।
डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया द्वारा किस वर्ष असम के सोनितपुर जिले में सोनितपुर मॉडल विकसित किया गया था? 2003-4, 2005-6, 2007-8 या 2009-10? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, वर्ष 2003-4 में डब्ल्यू डब्ल्यू इंडिया द्वारा असमपुर के सोनितपुर जिले में सोनितपुर मॉडल को विकसित किया गया था, जिसमें विभिन्न समुदायों को राज्य वन विभाग से जोड़ा गया था और इन लोगों को हाथियों को फसलों से सुरक्षित रूप से भगाने के लिए प्रशिक्षण, प्रशिक्षण भी इन लोगों को दिया गया था। और यह जो है मानव वन्य जीव संघर्ष को जो है नियंत्रित करना था, इसका जो प्रमुख उद्देश्य था सोनितपुर मॉडल। और यह आपके असम में जो है यह किया गया था डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया द्वारा वर्ष 2003-4 में। आते हैं अगला प्रश्न लोग, वन उपज को किस अधिनियम के तहत परिभाषित किया गया? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया, आप लोग ऑप्शन पढ़ लीजिए। इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए, भारतीय वन अधिनियम 1927 के तहत जो है वन उपज को अधि वन उपज को परिभाषित किया गया था। वनोत्पाद की आवाजाही को नियंत्रित करना और उस पर शुल्क लगाना, ये सभी जो है यह भारतीय वन अधिनियम 1927 के तहत जो है परिभाषित किया गया था। और साथ में जो है किसी भी क्षेत्र को आरक्षित वन, संरक्षित वन या ग्राम वन के रूप में घोषित करने का जो प्रक्रिया थी, इन सभी को, इन सभी, इन सभी का जो वर्णन है वह भारतीय वन अधिनियम 1927 के तहत जो है वर्णित किया गया है। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र, मिजोरम, असम या उत्तर प्रदेश? मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान यह मिजोरम में स्थित है और यह मिजोरम के चम्फाई जिला है, वहाँ पर यह स्थित है। और इसकी जो स्थापना हुई है वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान की जो है स्थापना हुई है और यह मिजोरम जिले में, मिजोरम राज्य में स्थित है। भारत किस राज्य को टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है? मध्य प्रदेश, असम, उड़ीसा या राजस्थान? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए, मध्य प्रदेश को टाइगर राज्य के नाम से जाना जाता है, क्योंकि भारत के किसी भी राज्य में सबसे ज़्यादा जो टाइगर हैं वह आपके मध्य प्रदेश में है और मध्य प्रदेश में टोटल जो है 526 टाइगर हैं। दूसरे स्थान पर आपका कर्नाटक है, जहां पर टाइगरों की जो संख्या है वो आपकी 524 है। 524 टाइगर जो है वो आपके कर्नाटक में है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि उत्तर प्रदेश में कुल कितने टाइगर हैं, इसका उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान जो विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है, आपको बताना है यह किस राज्य में स्थित है? ओडिशा, तमिलनाडु, केरल या गुजरात? तो यह स्थित है आपके ओडिशा में। भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान यह ओडिशा में स्थित है और यह कुल छः सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला है और विशेष रूप से खारे पानी के मगरमच्छ का प्रजनन केंद्र है आपका भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, जो ओडिशा में स्थित है। राष्ट्रीय वनीकरण और पर्यावरण विकास बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? 1990, उन्नीस सौ बयानवे, उन्नीस सौ छियानवे या उन्नीस सौ अट्ठानवे में? तो इसकी जो स्थापना की गई थी वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में राष्ट्रीय वनीकरण और पर्यावरण विकास बोर्ड की स्थापना की गई थी और यह देश में वनीकरण, वृक्षारोपण, पारिस्थितिकी पुनर्नवीनीकरण की गतिविधियों को बढ़ावा देना जो है इसका प्रमुख उद्देश्य है राष्ट्रीय वनीकरण और पर्यावरण विकास बोर्ड की, जिसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में की गई थी। भारत में सामाजिक वनीकरण पद का प्रथम प्रयोग कब किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नवासी या उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ नब्बे? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए उन्नीस सौ छिहत्तर में भारत में सामाजिक वनीकरण पद का प्रयोग किया गया था राष्ट्रीय कृषि आयोग द्वारा। तो इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। झांसी में स्थित राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठासी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नवासी या उन्नीस सौ नब्बे? भारतीय कृषि भारत में जो है राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र की स्थापना झांसी में वर्ष 1988 में की गई थी। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है और यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तहत जो है कार्य करता है राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र। इसका जो ऑप्शन ए है वह सही है। पृथ्वी के फेफड़े के रूप में किसे जाना जाता है? पश्चिमी घाट, विक्टोरिया झील, ग्रीनलैंड या अमेजन वर्षावन? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी अमेजन वर्षावन को पृथ्वी के फेफड़े के रूप में जाना जाता है और यह लगभग पूरे विश्व का लगभग 20% ऑक्सीजन जो है स्वयं उत्पन्न करता है अमेजन वर्षावन, और इसीलिए इसे पृथ्वी के फेफड़े के रूप में जाना जाता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? फिल्म, विज्ञान, साहित्य या कृषि? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी कृषि क्षेत्र में दिया जाता है बोरलॉग पुरस्कार, और इसे कोरोमंडल इंटरनेशनल कंपनी प्रदान करती है वर्ष 1972 से।
वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर से। और यह वैज्ञानिकों को उनके अनुसंधान और कृषि और पर्यावरण के क्षेत्र में योगदान के लिए जो है बोरलॉग पुरस्कार प्रदान किया जाता है। और बोरलॉग, नॉर्मन ई बोरलॉग को जो है हरित क्रांति का जनक भी कहा जाता है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। मुख्यमंत्री जन वन योजना किस राज्य से संबंधित है? तमिलनाडु, केरल, गुजरात या झारखंड? तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी झारखंड। औद्योगिक विकास और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए झारखंड सरकार ने मुख्यमंत्री जन वन योजना की जो है शुरुआत की है। इसका जो ऑप्शन डी है वह सही है। जर्मन वॉच द्वारा जारी वैश्विक जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत की रैंकिंग कितनी है? पाँच, छः, पाँच, सात, आठ या दस? तो इसमें टोटल सत्ताईस देश और यूरोपीय संघ शामिल हुए थे और इस रैंकिंग भारत का जो स्थान है वह आठवां है और ऊपर के जो तीन स्थान हैं वह आपके रिक्त हैं। चौथे स्थान, पाँचवें या छठें या सातवें पर आपका डेनमार्क, स्वीडन, चिली और मोरक्को ये सभी हैं। तो भारत से ऊपर जो है टोटल चार देश हैं और भारत की जो रैंकिंग इसमें आठवां है और इसमें टोटल जो है सत्तावन देश थे और यूरोपीय संघ शामिल था और इसे जर्मन वॉच ने जारी किया है। आशा है आप सभी को बहुत कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को पूरा धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।